जय हिंद साथियों, mission वर्दी चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। मैं sushant rawat आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और एकदम मस्त होंगे। तो दोस्तों, अभी तक जो हमारा चैप्टर चल रहा था वो चल रहा था दोस्तों वर्णमाला। वर्णमाला के अंदर में दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा सबसे पहले स्वर। स्वर हमने अच्छे से कवर कर लिया। अब दोस्तों आज हम देखने वाले हैं व्यंजन, कि व्यंजन क्या होते हैं। मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बता दिया था कि स्वर क्या होते हैं और व्यंजन क्या होते हैं, पर एक बार हम फिर से देख लेते हैं कि व्यंजन किन्हें बोलते हैं। तो दोस्तों व्यंजन क्या होते हैं? व्यंजन होते हैं जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में भी बताया था, जैसे क वर्ण है, इसको अगर हम तोड़ें तो क्या निकल के आता है? हमारा आधा क निकल के आता है क्योंकि इसमें हलंत लगा हुआ है और हमारा जो स्वर है आ, वो इसमें होता है। तो इसको क्या बोलते हैं? इन दोनों से मिलकर क्या बना होता है दोस्तों? हमारा क वर्ण बना होता है, जिसे हम व्यंजन बोलते हैं। और दोस्तों जो ये अस्वर है ये आपको हर व्यंजन में देखने को मिलेगा। अस्वर के बिना कोई भी व्यंजन नहीं बन सकता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम दोस्तों देख लेते हैं व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों व्यंजन मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्मीय व्यंजन। तो सबसे पहले दोस्तों हम पढ़ेंगे स्पर्श व्यंजनों को। स्पर्श व्यंजनों की जो संख्या होती है दोस्तों कितनी होती है? पच्चीस होती है। स्पर्श व्यंजन दोस्तों होते क्या हैं? इनको बोलते समय जब हमारी जीभ हमारे मुंह के किसी ना किसी हिस्से से टकराती है उनको दोस्तों हम स्पर्श व्यंजन बोलते हैं। और दोस्तों स्पर्श का अर्थ ही यही होता है कि छूना। जब हमारी जीभ हमारे मुंह के किसी ना किसी हिस्से को छूती है तो इसलिए ही इन्हें स्पर्श व्यंजन बोला जाता है। स्पर्श व्यंजनों को दोस्तों पांच वर्गों में बांटा गया है, जैसे कि क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। ठीक है दोस्तों, तो क वर्ग के अंदर दोस्तों हमारे कौन-कौन से आ जाते हैं? क, ख, ग, घ और अंगा। ठीक है, ये पांच हमारे क वर्ग के अंदर आते हैं। फिर दोस्तों जो हमारा च वर्ग है, च वर्ग के अंतर्गत दोस्तों हमारे आ जाते हैं च, छ, ज, झ और इया। अब दोस्तों जो हमारा अगला है ट वर्ग, ट वर्ग के अंदर हमारे कौन-कौन से आ जाते हैं? ट, ठ, ड़, ण और अणा। ये हमारे इसमें ट वर्ग में पांच आ जाते हैं। फिर दोस्तों हमारे त वर्ग में कौन-कौन से आ जाते हैं? तो त वर्ग में दोस्तों हमारे आ जाते हैं त, थ, द, ध और न।
फिर दोस्तों जो हमारा पांचवा वर्ग है प वर्ग, उसमें कौन कौन से आ जाते हैं दोस्तों? तो उसमें आ जाते हैं प, फ, ब और भ और म। ठीक है दोस्तों, तो जो दोस्तों हमारा क वर्ग दोस्तों हमारा कंठ से बोला जाता है। तो कंठ से कैसे दोस्तों? जब हम बोलेंगे क, क, तो जो हम क बोलेंगे तो जो हमारी ध्वनि है वो हमारे कंठ से निकल कर आती है, तो इसलिए दोस्तों इसको हम क्या बोलते हैं? कंठ वर्ग बोलते हैं। ठीक है, तो जैसे आप बोलेंगे क, ख, ग, घ, अंग, जब इनको आप बोलेंगे, आप बोलकर देखिए मेरे साथ, वीडियो पॉज कीजिए आराम से और बोलकर देखिए तो आपको स्पष्ट पता लगेगा कि जो हमारा कंठ है उससे हमारी ये आवाज़ या हवा या ध्वनि निकल रही है। ठीक है, तो इसलिए इसे कंठ बोला जाता है। तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं च वर्ग। च वर्ग को दोस्तों बोला जाता है तालव्य। इसे तालव्य क्यों बोलते हैं दोस्तों? जब हम बोलेंगे च, छ, ज, झ या इ, जब हम इसको बोलेंगे तो जो हम च बोलेंगे तो जो हमारी जीभ है, जीभ का जो हमारे आगे का हिस्सा है वो अपने जस्ट ऊपर के हिस्से से टकराता है, तो इसको दोस्तों हम बोलते हैं तालव्य। जैसे आप बोल के देखिए च, छ, ज, झ और इ, जब आप बोलेंगे तो जीभ है ना, जीभ का जो आगे का हिस्सा है वो जस्ट अपने ऊपर टकराता है, इसलिए दोस्तों इसको तालव्य बोलते हैं। अब दोस्तों हम देख लेते हैं ट वर्ग। ट वर्ग को दोस्तों हम बोलते हैं मूर्धन्य। मूर्धन्य इसको क्यों बोलते हैं दोस्तों? जैसे हम बोलेंगे ट, ठ, ड़, ड़ या अ, इसको हम जब बोलेंगे तो जैसे हम बोले ट, तो ट जब हम बोलते हैं तो पहले तो जो हमारी जीभ है वो फोल्ड होती है, फोल्ड होके अपने ऊपर के हिस्से को टकराती है, इसलिए इसको हम मूर्धन्य बोलते हैं। आप वीडियो पॉज करके बोल के देख सकते हैं। तो जब आप बोलकर देखेंगे तो ये चीज़ें आप लोगों को अच्छे से समझ में आएंगी और यहीं की यहीं क्लास में याद हो जाएंगी, ये मेरा आप लोगों से वादा है। ठीक है, आप लोग यहीं की यहीं इन चीज़ों को समझिए, बाद का वेट मत करिए। आप अपने नोट्स बनाइए, अच्छे से इस टेबल को बनाइए और बार-बार इन वर्णों को लिखिए और इनका उच्चारण करके देखिए। जैसे मैंने आप लोगों को बताया वैसे ही आप भी उच्चारण करके देखेंगे तो आप लोग इन चीज़ों को कभी नहीं भूल पाएंगे। तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं त वर्ग। त वर्ग को दोस्तों हम बोलते हैं दंत्य। इसको दोस्तों हम दंत क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब हम त बोलेंगे, त, थ, द, ध, न, जब हम बोलेंगे तो जो हमारी जीभ है वो हमारे दांतों से टकराती है। जब जीभ हमारी दांतों से टकराएगी तो इसको हम बोलेंगे दोस्तों दंत्य। ठीक है, ये तो सिंपल है, तो इसको आप यहीं की यहीं याद कीजिए। अब दोस्तों हम देख लेते हैं प वर्ग को, प वर्ग को दोस्तों हम बोलते हैं ओष्ठ्य। ओष्ठ इसको इसलिए बोला जाता है कि ओष्ठ का अर्थ ही होठ होता है। जैसे हम बोलेंगे प, फ, ब, भ, म, तो इनको जब हम बोल रहे हैं तो हमारे होठ इसमें काम कर रहे हैं, होठ आपस में टकरा रहे हैं, ठीक है। तो जब आप बोलेंगे प तो होठ आपस में टकरा रहे हैं, तो इसलिए इनको ओष्ठ्य बोला जाता है। ये चीज़ें आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और दोस्तों जो जितने भी बामन वर्ण हैं उनका मैं आप लोगों को उच्चारण स्थान अगली वीडियो में अच्छे से समझा दूंगा कि कौन सा कहाँ से बोला जाता है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें अच्छे से समझ पाएंगे। पूरे बावन वर्णों के उच्चारण स्थान मैं आप लोगों को बता दूंगा अगली क्लास में और अच्छे से याद भी करवा दूंगा। अब दोस्तों इसमें एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, प्रत्येक वर्ग का जो पंचमा अक्षर होता है, जैसे कि ये जो लिखे हुए हैं ये अंगा, इया, अणा, न और मा, ये जो हमारे लिखे हुए हैं प्रत्येक वर्ग का पंचमा अक्षर, ठीक है। तो इनको हम पंचमा अक्षर भी बोलते हैं और इनको हम नासिक्य वर्ण भी बोलते हैं। अब पंचमा अक्षर तो आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि प्रत्येक वर्ग का पंचमा अक्षर ये होता है, तो इसलिए इनको पंचमा अक्षर बोला जाता है। और इनको नासिक्य वर्ण क्यों बोला जाता है? तो इनको नासिक्य वर्ण इसलिए बोला जाता है कि इन पांचों को हम नाक से बोलते हैं। आप बोलकर देखिए, अंगा, इया, अणा, न और म, आप इनको नाक के सहारे से बोल रहे हैं, तो इसलिए इनको नासिक्य वर्ण भी कहते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये चीज़ें अच्छे से क्लास में यहीं की यहीं रट गई होंगी। आप एक दो बार इनका रिवीजन और करेंगे तो आप लोगों को ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी और आप इन चीज़ों को कभी भूलेंगे नहीं। अब हम दोस्तों देख लेते हैं अंतस्थ व्यंजन के अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं। तो दोस्तों अंतस्थ व्यंजन होते हैं चार। कौन कौन से? य, व, र और ल। ये चार हमारे दोस्तों क्या होते हैं? अंतस्थ व्यंजन होते हैं। अब इनमें दोस्तों जो हमारे य और व हैं इनको दोस्तों हम बोलते हैं अर्धस्वर। इनको दोस्तों हम अर्धस्वर क्यों बोलते हैं? अर्धस्वर दोस्तों हम इनको इसलिए बोलते हैं कि जैसे ये लिखा है महिलाएं, ये भी सही है, और ये जो नीचे लिखा है महिलाएं, ये भी सही है। अब इसमें जो ऊपर वाला है, इसमें जो ये य है, इसके स्थान पर ये क्या लिखा हुआ है? ए लिखा हुआ है। जब ये व्यंजन के स्थान पर स्वर लिखा हुआ है, इसके बदले क्या लिखा हुआ है? य के बदले ए लिखा हुआ है, तो इसलिए इसको हम अर्धस्वर कहते हैं। ऐसे ही व का भी होता है, ठीक है, जैसे कौवा, कौवा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप अच्छे से समझ गए होंगे कि य और व अर्धस्वर होते हैं, ठीक है। मैंने आप लोगों को स्पष्ट रूप से ये बात बता दी। अब दोस्तों देख लेते हैं कि र जो है, र को क्या बोलते हैं, ये चीज़ पूछ ली जाती है दोस्तों कि य व को क्या बोला जाता है, र को क्या बोला जाता है, ल को क्या बोला जाता है। तो दोस्तों जो हमारा र है इसको दोस्तों हम बोलते हैं प्रकंपित या लुंठित व्यंजन। तो दोस्तों इसको प्रकंपित क्यों बोलते हैं? इसको दोस्तों प्रकंपित इसलिए बोलते हैं, जब हम बोलेंगे र, र हमें एक कंपन सा होता है, र बोलने में एक कंपन होता है, इसलिए हम इसको प्रकंपित बोलते हैं। और इसको दोस्तों लुंठित व्यंजन किस लिए बोलते हैं? तो इसको लुंठित व्यंजन इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो हमारे मुंह से जो हवा निकल रही है या जो हमारी जीभ है वो हमारी लड़खड़ाती है, लुढ़कती है, र र, तो हमारी जीभ लुढ़कती है, इसलिए इसको लुंठित व्यंजन भी बोला जाता है। और जब हम दोस्तों र बोलते हैं तो हमारी जीभ आगे से मुड़ती भी है। तो ये तीन चीज़ें हैं। तो आप दोस्तों प्रकंपित और लुंठित व्यंजन को समझ गए होंगे कि प्रकंपित और लुंठित व्यंजन कौन सा होता है और क्यों होता है। ठीक है, तो प्रकंपित और लुंठित व्यंजन आपका होता है र। अब दोस्तों हम देख लेते हैं ल। ल को दोस्तों क्या बोला जाता है? तो दोस्तों ल को बोला जाता है पार्श्विक व्यंजन। इसको दोस्तों हम पार्श्विक व्यंजन क्यों बोलते हैं? इसको दोस्तों हम पार्श्विक व्यंजन इसलिए बोलते हैं कि जब हम ल बोलेंगे ल, तो जो हमारी जीभ है, जीभ के जो अगल बगल का भाग है वो इसमें काम करता है। तो इसलिए आप खुद बोल कर देखिए, आपको महसूस होगा कि जब आप बोलेंगे ल तो जो जीभ का अगल बगल का जो हिस्सा है ना वो इसमें काम कर रहा है, तो इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, पार्श्विक व्यंजन। अब दोस्तों हम देख लेते हैं जो हमारा रह गया है ऊष्मीय व्यंजन। तो दोस्तों हमारे ऊष्मीय व्यंजन कितने होते हैं? तो दोस्तों हमारे ऊष्मीय व्यंजन होते हैं चार। कौन कौन से? स, श, स और ह। ये चार दोस्तों हमारे कौन से होते हैं? ये हमारे होते हैं दोस्तों ऊष्मीय व्यंजन। इनको दोस्तों हम ऊष्मीय व्यंजन क्यों कहते हैं? इनको दोस्तों ऊष्मीय व्यंजन हम इसलिए कहते हैं क्योंकि जब हम इनको बोलते हैं स, श, स, ह, जब हम इनको बोलते हैं तो हमारे मुंह से एक तरह की ऊष्मा निकलती है या गर्म हवा निकलती है, तो इसलिए इनको हम ऊष्मीय संघर्षी व्यंजन कहते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो ये हमारे दोस्तों क्या हो गए, मूल व्यंजन। मूल व्यंजन कितने होते हैं दोस्तों? तैंतीस। इनमें कौन कौन से होते हैं दोस्तों? पच्चीस तो हमारे स्पर्श व्यंजन हो जाते हैं, चार हमारे अंतस्थ हो जाते हैं और चार हमारे हो जाते हैं ऊष्मीय व्यंजन। ठीक है दोस्तों, ये मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा दिया।
अब दोस्तों हम देख लेते हैं णा और णा को। इनको दोस्तों क्या बोला जाता है? द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन। इनको हम बोलते हैं द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन। ये इसको दोस्तों द्विगुण इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें दो भाषाओं के गुण पाए जाते हैं। कौन कौन सी? एक तो इसमें हिंदी भाषा के गुण पाए जाते हैं और एक इसमें फारसी के गुण पाए जाते हैं, इसलिए इसको दोस्तों द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन हम लोग कहते हैं। अब दोस्तों हम देख लेते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन हमारे क्या होते हैं? दो व्यंजन एक ही स्वर के सहारे बोले जाएं तो उन्हें दोस्तों हम क्या कहेंगे? संयुक्त व्यंजन कहते हैं। संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? तो दोस्तों संयुक्त व्यंजन होते हैं चार। कौन कौन से? एक होता है आपका श्र, एक होता है आपका त्र, एक होता है दोस्तों आपका श्र, एक होता है आपका ज्ञ। तो दोस्तों पेपर में पूछ लिए जाते हैं कि संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं, तो दोस्तों संयुक्त व्यंजन चार होते हैं। संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं? तो एक तो दोस्तों आपको छ्र होता है, एक आपका त्र होता है, एक आपका स्र होता है और एक आपका ज्ञ होता है। इसका दोस्तों एक रूप और पूछ लिया जाता है, जैसे कि इसको तोड़ के बताइए, ये आपको दे दिया जाएगा छ्र, फिर इसको आपको पूछा जाएगा कि ऑप्शन में ये दे दिए जाएंगे चारों, इनमें से पूछा जाएगा कि इनमें से जो छ्र है इसका रूप कौन सा है, इसको तोड़ के कैसे लिखा जाएगा। इसको तोड़ के दोस्तों आधा का, क्योंकि इसमें हलंत लगा हुआ है, प्लस श, ठीक है, इसको ऐसे लिखा जाता है। ऐसे ही दोस्तों जो हमारा त्र है, त्र को हम कैसे लिखेंगे? आधा त और र। ऐसे ही स्र जो है उसको लिखेंगे श और र। और ऐसे ही दोस्तों जो हमारा ज्ञ है उसको हम लिखेंगे आधा ज और इया। तो दोस्तों आप लोगों को संयुक्त व्यंजन भी अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब दोस्तों हम देखते हैं कि कुल वर्ण कितने होते हैं। तो दोस्तों कुल वर्ण होते हैं हमारे बावन या 52। कितने होते हैं दोस्तों? 52। कैसे होते हैं दोस्तों ये भी हम एक बार देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि स्वर हमारे कितने होते हैं? 11। अयोग व हमारे कितने होते हैं? 2। मूल व्यंजन मैंने आप लोगों को पढ़ाए कि कितने होते हैं? 33। इनमें कौन कौन से होते हैं? एक तो आपका स्पर्श व्यंजन, अंत्यस्थ व्यंजन और ऊष्मीय व्यंजन, ये तीनों इसमें आते हैं मूल व्यंजन में। फिर मैंने दोस्तों आप लोगों को पढ़ाया द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन, ये कितने होते हैं? 2 होते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? ये होते हैं 4। ऐसे करके दोस्तों हमारे होते हैं टोटल बामन वर्ण। आशा करता हूँ दोस्तों ये चीज़ें आप लोगों को अच्छे से दिमाग में बैठ गई होंगी और इनको आप लिखकर याद करेंगे और अपने अच्छे से नोट्स बनाएंगे और अच्छे से रिवीजन करेंगे तो आप इन चीज़ों को कभी भी नहीं भूलेंगे। अब दोस्तों हमारे इस चैप्टर में क्या रह गया है? इस चैप्टर में दोस्तों हमारे रह गए हैं अल्पप्राण, महाप्राण, सघोष, अघोष, ये चार चीज़ें हमारी रह गई हैं इसमें। और हाँ दोस्तों एक चीज़ और रह गई है, उच्चारण के आधार पर वर्ण। हम पूरे टोटल बावन वर्णों को पढ़ेंगे कि इनका उच्चारण कहाँ से होता है, कंठ से होता है, तालु से होता है, या मूर्धन्य से होता है, या दंत से होता है, या ओष्ठ से होता है। ठीक है, इन बावनों को हम अच्छे से पढ़ेंगे अगली क्लास में। आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। जय हिंद।